All videos of this channel is for education purpose only. We don't recommend any buy or sell, neither we provide any buy or sell tips. RisGo Trading will not be liable for any losses or profit directly or indirectly. User will solely and fully responsible for such transactions. Investing and trading is a risky business. Please consult your financial advisor before doing any trade. We are not SEBI registered.
Risgo trading के एक और वीडियो में आपका बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में ना आ, मैं ना support और रेजिस्टेंस कैसे प्रॉपर ड्रॉ की आ, किया जाता है उसके बारे में बात करना चाहते हैं। दोस्तों आप कभी भी support और रेजिस्टेंस ड्रॉ करते हैं उसको मार्केट रिस्पेक्ट नहीं करती है, उसको ऊपर जाके फिर नीचे आ जाती है, या फिर जो support को ड्रॉ किए रहते हैं उसको मार्केट को तोड़ के फिर ऊपर आ जाती है। इसका मतलब है दोस्तों आप ना प्रॉपर जोन में ना अपना support और रेजिस्टेंस नहीं रखे हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग सीखते हैं कि प्रॉपर support और रेजिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं। तो जनरली मैं दोस्तों मैं ना मेरा वीडियो जितना भी देखिएगा मेरा ट्रेडिंग का, उसमें देखिएगा जहाँ भी मैंने support और रेजिस्टेंस को ड्रॉ करा है उस जोन के आसपास आके मार्केट उस support और रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करता है, और अगर उस support और रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो एक बड़ा सा डाउनफॉल या अपफॉल देखने को मिलता है। तो चलिए हम, हम मैं कैसे support और रेजिस्टेंस ड्रॉ करता हूँ आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो जनरली दोस्तों मैं ना तीन टाइप के टाइमलाइन में करता हूँ। पहले वीकली हम लोग ओपन करते हैं, उसके बाद वहाँ पे जाते हैं, और support और रेजिस्टेंस कुछ नहीं है दोस्तों, मेनली एक ना स्विंग हाई और स्विंग लो को मार्क करने का एक एरिया है। तो हम लोग क्या करेंगे ना, एक चलिए एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लिए। अब देख सकते हैं एक ये स्विंग हाई है, इस पे कर्सर रख के हम लोग एक लाइन को ड्रॉ कर देंगे। अब देख सकते हैं दोस्तों एक और यहाँ पे मेरे को स्विंग लो मिल रहा है मेरे को, उस जगह पे मतलब ना लाइन को ड्रॉ करेंगे जहाँ पे मैक्सिमम कैंडल मेरा टच करता हो। तो देख सकते हैं इस जोन पे अगर मैं आता हूँ इस जोन पे तो क्या होगा, मेरा इस जोन में आने से क्या होगा, मेरा मैक्सिमम कैंडल यहाँ पे इस जोन पे आके टच हो रहा है। तो मैं यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे मेरा मैक्सिमम कैंडल ने टच करा। अब मैं यहाँ पे क्लिक नहीं करूँगा, क्यों नहीं करूँगा दोस्तों, मैं ना चार्ट को गंदा नहीं करना चाहता, क्योंकि अगर इसलिए क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ और यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही प्राइस का गैप है, तो इतना जल्दी मार्केट यहाँ नीचे इतना नहीं आने वाला है दोस्तों। तो इस जोन को हम लोग मार्क नहीं करने वाले हैं, इस जोन को हम लोग छोड़ देते हैं, क्योंकि अभी मार्केट प्राइस देखिएगा तो चौवालीस हज़ार चार सौ छत्तीस है, और यहाँ पे अगर इस जोन पर देख रहे हैं तो मार्केट प्राइस आ रहा है इकतालीस हज़ार दो सौ दो रुपये। तो इतना जल्दी इतना मार्केट डाउनफॉल नहीं देगा, तो अभी इस जोन को अवॉइड करेंगे हम लोग ना। Support resistance निकालेंगे, उसके साथ साथ अपना ये भी कोशिश रहेगा कि चार्ट एकदम क्लियर रहे, ज़्यादा वो ना ये मतलब गंदगी ना रहे चार्ट में। तो वीकली हो गया।
अब हम लोग डेली में जाते हैं। डेली में जाके हम लोग कोशिश करते हैं, खोजने की कोशिश करते हैं कि कहाँ हम लोगों को स्विंग हाई लो मिलता है। तो देख सकते हैं इस जोन में अगर हम करें, देख सकते हैं इस जोन में एक हम लोग को एक रेजिस्टेंस मिल रहा है। अगर मैं यहाँ पे कर्सर रखता हूँ तो यहाँ पे ज़्यादा नंबर ऑफ़ कैंडल्स टच होते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक अपना रेजिस्टेंस ड्रॉ कर दिया। और यहाँ पे नहीं करना, यहाँ पे एक कर सकता हूँ दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे एक आपका support बन रहा है। देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए कितना नंबर ऑफ़ कैंडल, एक कैंडल, दो कैंडल और एक तीन कैंडल और एक यहाँ चार कैंडल और एक यहाँ पाँच छः कैंडल, सात कैंडल, इतना सारा कैंडल यहाँ इस जोन को टच कर रहा है। इसलिए मैंने यहाँ पे भी एक ड्रॉ कर दिया। अब डेली हो गया दोस्तों इतना, अब इधर करेंगे नहीं क्योंकि चूँकि बताया आपको इतना मार्केट अभी नीचे आने वाला नहीं है, तो इसीलिए मैं इस जोन को अवॉइड करता हूँ और अभी चल जाता हूँ। डेली हो गया। अब हम लोग इंट्राडे करते हैं चूँकि, तो हम लोग पाँच मिनट में जाएंगे दोस्तों। अब पाँच मिनट में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पाँच मिनट में आके हम लोग कुछ नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे को आ, ये करेंगे दोस्तों, मार्क करेंगे। प्रीवियस डे ये हाई कर लिया मैंने और एक ये प्रीवियस डे लो कर लिया दोस्तों, ये प्रीवियस डे का लो था, ये मैंने मार्क कर लिया दोस्तों। जनरली क्या होता है ना, ये डिफरेंट थोड़ा ये लाइन को ना डिफरेंट रखिएगा ताकि आपको ना जब आप ट्रेडिंग सेशन में रहें तो आपको एक झलक में ही पता चल जाए कि हाँ ये प्रीवियस डे हाई था, ये प्रीवियस डे लो था और ये सब आपका डेली और वीकली स्विंग हाई लो था। अब जनरली दोस्तों क्या होता है ना, एक चीज़ बताना चाहता हूँ आपको कि प्रीवियस डे का जो लो होता है, प्रीवियस डे का जो हाई होता है और प्रीवियस डे का जो क्लोजिंग होता है, ये तीनों चीज़ ना मार्केट बहुत मतलब रिस्पेक्ट करती है, मतलब जल्दी से उस जोन को नहीं निकालती है। और अगर निकालती है, अगर सपोज प्रीवियस डे को हाई को निकालती है जोन को, तो एक अच्छा ऊपर की मूव देखने को मिलता है। या फिर प्रीवियस डे को लो को अगर ब्रेक करता है दोस्तों तो एक अच्छा सा नीचे की ओर मूव देखने को मिलता है। इसीलिए previous day high, previous day low और क्लोजिंग बहुत ही बड़ा support resistance का काम करता है दोस्तों। इसीलिए मैंने प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे को, प्रीवियस डे लो को मार्क किया दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों कितना ही आसान है support और रेजिस्टेंस निकालना। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ना सिर्फ support और रेजिस्टेंस निकालने से नहीं होता है। कभी-कभी क्या होगा ना, आपका एक जो support और रेजिस्टेंस निकाले यहाँ पे लाइन को ब्रेक करेगा, नीचे जाएगी और फिर ऊपर आ जाएगी। तो इसके लिए इसको कहा जाता है दोस्तों False Breakout दोस्तों। तो False Breakout क्या होता है और इससे कैसे अवॉइड करें दोस्तों, इसके बारे में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में देता हूँ, दे देता हूँ और एंड स्क्रीन में भी दे दूँगा दोस्तों। आप प्लीज़ उसे जाएं और उसके साथ उसको जोड़ के अगर आप ट्रेड करते हैं ना, मतलब आप False Breakout को भी थोड़ा सीख लीजिए और ट्रेंड लाइन को भी सीख लीजिए। अगर ये दोनों कंबाइन करके अगर आप ट्रेड करेंगे ना तो सक्सेस रेशियो आपका बढ़ जाएगा।
तो I am sure दोस्तों ये वीडियो आपको, छोटा सा प्यारा सा वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगता है तो इसे, इसे प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा दोस्तों।